तो जैसा कि हम तीन ग्रहों की युति के बारे में बात कर रहे थे, इस वीडियो में जानेंगे मंगल, Ketu और शुक्र का अगर आपके चार्ट में युति बन रहा है किसी भी भाव में, तो इस युति के आपको कैसे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो Ketu साथ है मंगल और शुक्र के, ऐसे में आपको देखना पड़ेगा क्या Ketu इन दोनों के मध्य में है, क्या शुक्र इन इस युति में मध्य में है, या क्या मंगल इस युति में मध्य में है। तो इससे आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन किसको ज़्यादा प्रभावित कर रहा है और सबसे ज़्यादा सीरियस इश्यूज आपको कहाँ आ सकते हैं। मेनली अगर Ketu मंगल और शुक्र के साथ है तो निश्चित ही आपका कोई ना कोई पास्ट लाइफ रिलेशन अपने पार्टनर से है, पास्ट लाइफ कर्माज के वजह से कुछ ऐसे आपके ऋण हैं जो अब आपको इस इस लाइफ में चुकाने हैं। ऐसे में देखिए मंगल और शुक्र का युति जब भी Ketu के साथ है तो यहाँ एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग आपके अंदर तड़प उत्पन्न होगी भोग विलास के लिए, लग्जरी के लिए। और आप कभी भी ये नहीं बोलेंगे कि आपने जीवन में वास्तव में लग्जरी को यूज़ किया है। हालांकि कभी-कभी इसका बहुत ही विपरीत प्रभाव भी देखने को मिलता है, एकदम उल्टा हो जाता है कि ऐसे लोगों के पास बहुत ज़्यादा धन वगैरह होता है, यानी ये युति फिर आपके किसी भी ऐसे भाव में जहाँ पे जैसे इलेवेंथ हाउस है या फिर सेकेंड हाउस है, तब ऐसा हो सकता है, बट अन्य भावों में ये युति आपको एकदम तड़पा कर रख देगी। तो यहाँ जातक अपने जीवन साथी को नहीं समझ पाता, वास्तव में भौतिक जीवन कैसा होता है, वास्तविकता भौतिक जीवन की क्या है, वो जातक उसको वास्तव में एंजॉय नहीं कर पाता, कुछ ना कुछ कमी हमेशा आपको फील होती है। इसी प्रकार से आप, क्योंकि पुरुषों के लिए अब शुक्र हैं वो उनकी पत्नी के कारक होते हैं, तो जीवन साथी को कभी भी समझने में असमर्थ रहेंगे आप, कभी भी किसी भी कंडीशन में आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आपका जीवन साथी और आपके बीच में जो अंडरस्टैंडिंग वो आपको कैसे बनानी है और आपके और उनके बीच में जो रिलेशनशिप है वो कैसे अच्छा डेवलप हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन में हमेशा जीवन साथी के होते हुए भी जो वास्तव में आपकी लालसाएं हैं जीवन साथी को लेके, जो एक्सपेक्टेशंस हैं, वो आपकी अधूरी रह जाती हैं। इसके बावजूद भी यहाँ नो डाउट अगर मंगल शुक्र के बहुत ज़्यादा क्लोज हैं तो कुछ हद तक आप उन चीज़ों को अचीव भी करते हैं, लेकिन एक समय पर आप बाद में जब Ketu का प्रभाव बढ़ने लगता है तो इन सब से दूर होने लगते हैं और आध्यात्म की तरफ जाने लगते हैं, मोक्ष की तरफ जाने लगते हैं। तो आप धन वगैरह, लग्जरी वगैरह या रिलेशनशिप, इन सब से दूर हटने लगते हैं और इन सबको त्यागने लगते हैं। तो ऐसे में एक बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन वाली स्थिति आपकी लाइफ में आ जाएगी इस वजह से। तो आपको देखना पड़ेगा अब ये युति कौन से भाव में बन रही है और इस युति पर क्या गुरु जैसे ग्रह की दृष्टि है क्या, क्योंकि Rahu की दृष्टि तो यहाँ निश्चित रूप से रहती ही रहती है। ऐसी कंडीशन में यहाँ पर जो क्वालिटीज हैं मंगल और शुक्र की वो काफ़ी इन्हेंस भी होती हैं, बट क्योंकि Ketu हैं तो सारी एनर्जी यहाँ सोख लेते हैं और Ketu अगर मंगल के ज़्यादा क्लोज है तो बहुत ही विस्फोटक स्थिति बनेगी। इस वजह से आप आपके जीवन साथी को बहुत ही फिजिकली हार्म कर सकते हैं रिलेशनशिप के दौरान।
साथ ही आपका जो रिलेशनशिप है जीवन साथी के साथ बहुत ही ऐसे आक्रामक व्यवहार से गुजर सकता है जहां पर आप ब्लाइंडली कुछ ना कुछ अपने पार्टनर के लिए करेंगे जो उसको नुकसान पहुंचाएगा। इसके अलावा फिजिकली और मेंटली अब्यूज़ करने की बात भी इसमें शामिल है। साथ ही देखिए जातक का ऐसा नहीं है कि लग्जरी की तरफ या रिलेशनशिप की तरफ रुझान नहीं रहता, बट ऐसी कंडीशन में जब भी Ketu इन मंगल और शुक्र जैसे ग्रहों के साथ स्थित होते हैं तो शुरुआत में आपको सीरियसली बहुत ज़्यादा अटैच करते हैं इन चीज़ों से और स्ट्रांगली आपको इन चीज़ों की तरफ लेकर जाते हैं। लेकिन एक समय बाद जब वो आपकी तड़प उत्पन्न होती है, क्योंकि यहाँ Ketu एनर्जी सोखने का काम कर रहे हैं, इस वजह से आपकी जो सारी एनर्जी है मंगल और शुक्र की वो Ketu सोख लेंगे और उसके बाद आपको बहुत ज़्यादा तड़पाएंगे। तो ऐसा जातक भले ही उसको कितना भी अच्छा या सुंदर जीवन साथी मिल जाए या कैसा भी जीवन साथी मिल जाए जैसा आप वास्तव में चाहते हैं, लेकिन एट the end जातक अपने जीवन साथी में या अपनी लग्जरी लाइफ में या अपने भौतिक सुखों में कमी निकालेगा और अंततः वो इन सबसे पीछा छुड़ाने की बात करता है। अब आप ये देखें कि आपके चार्ट में मंगल और शुक्र कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं, जिस भाव में ये आपके युति बन रही है और मंगल और शुक्र जिन जिन भावों के स्वामी हैं उन भावों से जुड़े हुए रिश्तों में भी आप बहुत ज़्यादा सीरियस इश्यूज फेस करेंगे। लेकिन अब आपके पास क्योंकि मंगल जैसा फोर्स है, इस केस में मंगल जैसे फोर्स होने की वजह से आप इसको ब्लाइंडली भी यूज़ करेंगे। कभी-कभी आप वास्तव में ये नहीं समझ पाएंगे कि अपने रिश्ते को बचाकर कैसे रखें, अपने रिश्ते को प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हैं और एक अच्छी स्थिति, एक संतुष्टि वाली स्थिति या सेटिस्फेक्शन वाली स्थिति आप उस रिलेशनशिप में कैसे लेकर आ सकते हैं या अपने भौतिक जीवन से आप कैसे सेटिस्फेक्शन पा सकते हैं। ये सब आपके समझ में बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि Ketu बिल्कुल हेडलेस प्लेनेट है। इस वजह से आपके पास एक अच्छा जीवन साथी होते हुए भी और अच्छी भौतिक लाइफ या लग्जरी लाइफ होते हुए भी आप उसको एंजॉय नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ आपको ये इश्यू आएंगे। अब देखिए मेनली जो शुक्र हैं वो वो क्रिएटिविटी के कारक हैं। क्रिएटिविटी के कारक होने की वजह से इस वजह से अपनी क्रिएटिविटी को आप खुलकर सामने नहीं ला पाते। ये तीन ग्रहों की युति है तो जातक का अकल्ट की तरफ या मिस्टिसिज्म की तरफ रुझान बहुत ज़्यादा रहता है। ऐसे जातक रिसर्च वगैरह या ऐसे कार्यों से बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं अपने जीवन में और ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग्स कर सकते हैं, बट वो उसको काम में नहीं ले पाते कभी भी या उसका सही इस्तेमाल नहीं कर पाती। ये आपको बहुत बड़ा इश्यू आ जाएगा इस कंजक्शन के रहते हुए।